Now we discuss the next question. Next question क्या आपके पास है, देखो x is equal to a into theta plus sine theta, ठीक है, और y is equal to क्या दे रखा है, y is equal to a into one minus cos theta, और थीटा वेरी करता है माइनस पाई से greater equal theta less than equal to pi, ये चीज़ है आपके पास, ठीक है। अब हमें इसको ट्रेस करना है, देखो थीटा जीरो तो इधर होएगा, जीरो मान ले पाई इधर ले लिया और माइनस पाई इधर ले लिया, ठीक है। अब अपने केस तीन आएँगे, तीन केस लेंगे हम। जब थीटा क्या आपके पास जीरो है, फर्स्ट केस ले लेते हैं, थीटा की वैल्यू जीरो है तो थीटा जीरो पुट किया इसमें, theta zero sine zero zero meaning x भी जीरो। जब थीटा जीरो है तो एक्स भी क्या आ गया आपके पास, जीरो आ गया, ठीक है। और जब थीटा जीरो है तो यहाँ से क्या आ गया आपके पास, थीटा को zero cos zero one, one minus one zero, y भी क्या आ गया जीरो, दोनों ही जीरो, एक तो ये पॉइंट आ गया आपके पास, ठीक है। अब थीटा क्या आपके पास पाई है, theta is equal to pi है, थीटा को पाई रखा तो एक्स क्या आ गया आपके पास, एक्स की वैल्यू, थीटा को पाई रखा, sine zero sine pi zero और ए पाई आ गया, एक्स की वैल्यू क्या आ गई ए पाई। वाई क्या आ गया आपके पास, जब थीटा को पाई रखा cos cos pi minus one minus minus plus one, तो वाई इज इक्वल टू क्या आ गया आपके पास टू ए। तब इसको ट्रेस कैसे करेंगे, देखो जब आपके पास एक्स ए पाई है, मीनिंग ए पाई इधर होगा, ठीक है, तो वाई क्या है टू ए है, मीनिंग ए टू ए। तो जब आपके पास एक्स ए पाई है तो वाई टू ए है, ये पॉइंट आपके पास, मीनिंग ए पाई और वाई क्या है टू ए, ये पॉइंट हो गया आपके पास, ठीक है। फिर जब थीटा को माइनस पाई रखा, थीटा क्या है माइनस पाई आपके पास, तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, अब थीटा को इधर पाई रखो चाहे माइनस पाई रखो, साइन पाई तो जीरो हो जाएगा, एक्स आ जाएगा माइनस ए पाई, ठीक है। वाई की वैल्यू क्या आएगी आपके पास, वाई की वैल्यू रखो, थीटा को माइनस पाई रखा, कोस पाई या माइनस पाई दोनों ही क्या होता है माइनस वन होगा, माइनस माइनस प्लस वन तो टू ए आ जाएगा, ठीक है। इधर माइनस ए पाई हो गया, एक्स माइनस ए पाई, ठीक है, तो वाई क्या है जीरो, तो ये पॉइंट, वाई क्या है टू ए, सॉरी ये पॉइंट आ गया। यहाँ से पास करती है, यहाँ से और यहाँ से, तो कैसे बनेगा ऐसे, ये आपका वो साइक्लोइड आ जाएगा, ठीक है। अब इसी का दूसरा केस भी है, दूसरा केस कैसे है देखो, जब आपके पास क्या है, x a theta plus sine theta, ठीक है, वाई क्या आपके पास, y is equal to a into one plus cos theta, ये आपके पास, ठीक है। अब ट्रेस करना है इसको, थीटा क्या है, माइनस पाई से greater equal theta is less than equal to pi, ये आपके पास। अब इसके केस बना लेते हैं हम, वही जीरो पाई और माइनस पाई, ठीक है। जब थीटा जीरो है तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, थीटा जीरो रखा तो एक्स की वैल्यू क्या आई आपके पास, क्या आ जाएगी आपके पास, थीटा को जीरो रख दिया, साइन जीरो जीरो, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, जीरो आ गई आपके। वाई की वैल्यू थीटा को जीरो रखा, cos zero one, one plus one two, तो y is equal to two a आ गया। जब आपके पास थीटा जीरो है, मीनिंग एक्स जीरो है इस लाइन पे, तो y is equal to two a, मान ले ए इधर है, टू ए इधर है, तो ये पॉइंट आया आपके पास, ठीक है। क्या आया, जीरो टू ए। जब आपके पास थीटा की वैल्यू क्या है, पाई है, तो एक्स क्या आएगा, थीटा पाई है इधर, sine pi zero, x a pi आ जाएगा आपके पास, ठीक है। और वाई की वैल्यू क्या आएगी, थीटा क्या आपके पास पाई है, कोस पाई माइनस वन और वाई क्या आ जाएगा, जीरो। जब आपके पास एक्स ए पाई है तो वाई क्या है, जीरो है, ठीक है। जब आपके पास थीटा क्या है, माइनस पाई है, तो एक्स क्या है, साइन पाई जीरो और एक्स माइनस ए पाई आ जाएगा, ठीक है। तो वाई की वैल्यू क्या आएगी आपके पास, जब आप पाई रखो या माइनस पाई रखो, माइनस वन आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो ये पॉइंट बन गया। जब आप माइनस ए पाई लोगे एक्स को तो वाई क्या है, जीरो है। तो अब की बार ये वाला ये ऐसे आ जाएगा आपके पास, ठीक है। तो ये चार आपकी इक्वेशन थी साइक्लोइड की। अब इस एक्सरसाइज के अंदर यही टाइप आएगी। जो फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा आपको, फर्स्ट क्वेश्चन की स्टेटमेंट क्या है देखो, फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है आपको, स्टेटमेंट दे दी x is equal to a into theta plus sine theta, first question की स्टेटमेंट। और वाई क्या दे दिया आपको, a into one plus cos theta. अब ये साइक्लोइड ट्रेस करा चुके हैं हम, तो पहले तो चेक करेंगे हम इसकी सिमेट्री। तो ये वाला तो हम चेक भी कर चुके हैं। सिमेट्री चेक करने के लिए क्या करते हैं, थीटा को पहले बताओगे, थीटा को पुट करेंगे माइनस थीटा, ठीक है, और एक्स को माइनस एक्स। अब देखो क्या आता है, जब थीटा को माइनस थीटा पुट करें और एक्स को माइनस एक्स पुट करें और वाई क्या आ रहा है, रिमेन अनचेंज आ रहा है, तो curve symmetrical about y axis आ जाएगी। थीटा को माइनस थीटा रख दो, रख दिया यहाँ पे, ठीक है, और एक्स को माइनस एक्स रख दिया, sine minus theta minus sine theta minus theta और माइनस एक्स है, माइ कॉमन हो गया, माइनस वापिस आ गई वही टर्म, ठीक है, और थीटा को माइनस थीटा वाई में भी पुट कर दिया, ये भी सेम रहेगा, कोई चेंज नहीं आया ना आपके पास है, तो curve symmetrical about y axis आ जाएगी, ठीक है। अब ये चेक करना है curve passes through the origin और नॉट, ठीक है, तो there is no common value of theta for which x and y both zero. अब आपके पास थीटा की कोई भी कॉमन वैल्यू नहीं है जिसपे ये दोनों क्या हो जाएं, जीरो हो जाएं, कोई भी नहीं है आपके पास। जब जीरो लेते हैं तो भी ये नॉन जीरो आएगा, ये जीरो आ जाएगा, ठीक है। अब पाई लोगे तब भी नहीं आ रही आपके पास वैल्यू, माइनस पाई लोगे तो भी नहीं आई, लेनी कितनी है, जीरो से टू पाई के बीच में लेनी है हमने, क्यों मैक्सिमम वैल्यू क्या आएगी, टू आएगी आपके पास। इस कर्व का एसिम्प्टोट होता नहीं, ठीक है। पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालने हमें, कैसे निकालेंगे, the curve meet x axis, x axis कहाँ मीट करेगी कर्व एक्स एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे। अगला चेक करेंगे ना point of intersection, curve meet x axis where y is zero, x axis पे कहाँ मीट करेगी, जब वाई जीरो होगा आपके पास, ठीक है। अब वाई जीरो, वाई जीरो का क्या मीनिंग है, one plus cos theta is zero. अब ये जीरो कब आएगा, जब आपके पास थीटा क्या होगा, थीटा पाई हो, जब थीटा को पाई रखोगे माइनस वन और जीरो आ जाएगा आपके पास, या थीटा क्या होगा आपके पास, माइनस पाई हो। बी एक्स एक्सिस पे कर्व कहाँ, कहाँ मीट करेगी, जब थीटा पाई है या माइनस पाई है, दोनों ही केस में कर्व एक्स एक्सिस पे मीट करेगी अपने पास, ठीक है। दूसरा केस, इसके कोरस्पॉन्डिंग जो आपके पास वैल्यू होएगी एक्स की, एक्स की वैल्यू क्या आएगी इसके कोरस्पॉन्डिंग, जब आपके पास थीटा क्या है, पाई है, ठीक है, रखेंगे इसमें ए पाई आ जाएगा, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएंगी कोरस्पॉन्डिंग, ए पाई और माइनस ए पाई आ जाएंगे, ठीक है। वाई एक्सिस पे कहाँ मीट करेगी आपकी कर्व, तो जब आप एक्स को जीरो करोगे वाई एक्सिस पे मीट के लिए तो x is zero, x zero का क्या मीनिंग है, ये वाली टर्म है, meaning theta sine theta plus sine theta this is zero, ठीक है। और ये जीरो कब आएगा, जब फिर, क्योंकि इधर ये भी टर्म है ना आपके पास है, जब पाई वगैरह इसको सेटिस्फाई करेगी तो इसको नहीं करेगी, इसका मीनिंग सिर्फ जीरो ही है थीटा।
जीरो आएगा आपके पास, ठीक है। तो यहाँ से जब x जीरो है, मीनिंग x एक्सिस पे y एक्सिस पे कहाँ मीट करेगी, जब x जीरो होता है, ठीक है। कब मीट करेगी, जब थीटा जीरो होगा, और जब थीटा जीरो है तो y की वैल्यू क्या आएगी वो निकालेंगे हम। थीटा जीरो है तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, थीटा को जीरो रख दिया, क्या आ जाएगी टू ए, तो y की वैल्यू इधर से क्या आ जाएगी, टू ए आ जाएगी आपके पास, ठीक है। रीजन कहाँ लाई करेगा, रीजन चेक करना किसके और किसके बीच में लाई करेगा। जब आपके पास y मैक्सिमम टू ए है और मिनिमम क्या इधर रखा था आपने जीरो है, तो y कहाँ वेरी कर रहा है, जीरो से greater equal y less than equal to two a, यहाँ वेरी करता है। तो आपके पास क्यों वेरी करेगा कि क्योंकि आपके पास कोस थीटा है ना, कोस थीटा इसकी मैक्सिमम और minimum value, modulus value of cos theta is less than equal to one होती है, ठीक है। अब वन है तब तो टू ए आ जाएगी आपके पास, ठीक है, और अदरवाइज क्या आएगी इसकी, जीरो आएगी। मीनिंग ये वैल्यू रखने से आपके पास y क्या करेगा, जीरो से टू ए वेरी करेगा। ठीक, होल करो जो आपके पास कहाँ लाई करेगी, y is equal to zero and y equal to two a के बीच में लाई करेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्या आ जाएगा, अब इसको ट्रेस कर लेते हैं हम, ठीक है। ट्रेस करना चाहो ट्रेस कर लो, या फिर आप स्पेशल पॉइंट भी निकालते हैं इसकी। स्पेशल पॉइंट निकालने के लिए क्या करते हैं, d x upon d theta करना पड़ेगा। D x upon d theta क्या आएगा, a into one plus cos theta बन जाएगा, क्योंकि एक्स की वैल्यू क्या है आपके पास, एक्स की वैल्यू है a into theta plus sine theta, तो थीटा का वन हो जाएगा, साइन थीटा का कोस थीटा हो जाएगा। D y by d theta, d y by d theta क्या आ जाएगा आपके पास, माइनस ए साइन थीटा आ जाएगा, ठीक है। तो d y by d x क्या आ जाएगा, d y by d x is equal to क्या आ जाएगा आपके पास, इन दोनों को डिवाइड कर देंगे, minus tangent theta by two आ जाएगा जब इनको डिवाइड करेंगे नेगेटिव वैल्यू। अब हम क्या चेक करते हैं स्पेशल पॉइंट के लिए, d y by d x is zero, यही चेक करते हैं ना। ये जीरो कब होएगा, जब आपके पास tangent theta by two is zero, और tangent theta by two zero कब होता है, जब थीटा जीरो होगा, मैंने थीटा इज जीरो। अब थीटा इज जीरो तो जो इसका टेंजेंट आएगा वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस आ जाएगा। ये वाला केस है, जब d y by d x zero लेते हैं तो तब उस केस में जो आपका स्लोप ऑफ टेंजेंट होता है ना d y by d x, जब d y by d x zero है तो टेंजेंट पैरेलल आ जाएगा, जो आपका टेंजेंट पैरेलल आ जाएगा किसके, एक्स एक्सिस के। जब थीटा जीरो है तो आपका टेंजेंट क्या आएगा, पैरेलल आएगा एक्स एक्सिस के, ठीक है। और जो वैल्यू क्या देगा, वाई थीटा जीरो है, tangent parallel to x axis, और थीटा जीरो के केस में आपके पास y is equal to zero और y equal to two a, ये पॉइंट आएगा, meaning zero to a point आएगा, ठीक है। Similarly d y by d x आपके पास क्या है, यदि वो वाला केस ले, d y by d x plus infinity या माइनस इन्फिनिटी, ठीक है। कब आएगा ये केस, जब थीटा को आप पाई रखो या इसमें रखना है ना, या माइनस पाई रखो उस केस में आपके पास, ठीक है। तो इसके कोरस्पॉन्डिंग जब थीटा को पाई और माइनस पाई रखोगे तो पॉइंट क्या बने थे, माइनस ए पाई जीरो, और क्या बना था आपके पास, ए पाई जीरो, ठीक है। तो आपके पास दो केस बन गए आपके पास, ठीक है। और ये भी चेक करना चाहो कन डाउनवर्ड आएगा कनकेव या अपवर्ड आएगा, जब इसका सेकेंड डेरिवेटिव कर सकते हो, d two y by d x square, इसकी वैल्यू आएगी आपके पास minus four a four a और सीकेंट की power four theta by two, ये आ जाएगी आपके पास, ठीक है। नेगेटिव आपके पास ये थीटा की हर वैल्यू के लिए नेगेटिव रहेगा, नेगेटिव है इसका मीनिंग कनकेव, कनकेव डाउनवर्ड आ जाएगा, डाउनवर्ड मतलब कि डाउनवर्ड कर्व आएगी, ऐसे आ जाएगी आपके पास, ठीक है। तो आप ट्रेस करना हमें इस कर्व को, क्या दे रखी है आपके पास, ये, ये वाली कर्व आज ही ट्रेस कराई थी हमने, क्या थी अभी कराई थी मैंने, लास्ट वाली कर्व थी, देखो कनकेव डाउनवर्ड वाली कर्व थी, मैंने किया था ये ट्रेस अभी, ये वाला, ये वाला क्वेश्चन था, देखो ट्रेस कर लेंगे हम। और क्या टेंजेंट आया था आपके पास जब आपने लिया था डी वाई बाई, एक तो क्या आया था आपके पास, ये टेंजेंट का काम करेगी ये लाइनें, ठीक है। और आपके पास कहाँ पे टेंजेंट बना था, अभी निकाला था हमने, दो केस बने, बने थे, एक तो टेंजेंट क्या आया था parallel to x axis, x axis के पैरेलल टेंजेंट है, कहाँ पे आएगा एक्स एक्सिस के पैरेलल टेंजेंट, आपने पॉइंट निकाले थे, कौन से point, y is equal to ये वाले पॉइंट निकाले थे। देखो जब आपका टेंजेंट था पैरेलल टू एक्स एक्सिस किया आपने, ये d y by d x कर लिया, हाँ देखो ये वाला, ये वाला केस किया था, ठीक है, एक्स एक्सिस के पैरेलल किया था, तब आपके पास पॉइंट आए थे y इक्वल टू जीरो और y equal to two a, ये वाला, ये सॉरी ये रहा। तो जब टेंजेंट पैरेलल है एक्स एक्सिस के तो y equal to zero और टू ए, तो टेंजेंट एक्स एक्सिस के पैरेलल किस लाइन पे आएगा, वाई, जब एक्स जीरो है वाई टू ए है, ठीक है। एक्स एक्सिस के पैरेलल निकालना टेंजेंट, ये करो है आपके पास, डाउनवर्ड आई है आपके पास, ठीक है। तो ये आ जाएगा y equal to two A line पे टेंजेंट आ जाएगा जो पैरेलल है एक्स एक्सिस के, ठीक है। दूसरा केस क्या आया था आपके पास, टेंजेंट जब आपके पास किसके पैरेलल है, वाई एक्सिस के पैरेलल इस केस में आएगा, इस पे आ जाएगा, ये भी करो ना इधर टच कर रही है ए पाई पे और माइनस ए पाई पे, ठीक है। ये भी ड्रॉ करके दिखाने, ट्रेस तो हमने कर दिया था, theta plus sine theta y equal to A into one plus cos theta, trace कर दिया था हमने। इधर भी टेंजेंट आएगा y equal to two A पे और ए पाई पे और माइनस ए पाई पे टेंजेंट, तो वाई एक्सिस के पैरेलल आएगा, और y equal to two A पे टेंजेंट क्या आएगा, एक्स एक्सिस के पैरेलल आएगा। यही क्वेश्चन है। और एक क्वेश्चन और है इसके अंदर आपका क्या दे रखा है, x is equal to t square, y is equal to क्या दे रखा है, t minus one by three t cube दे रखा है। अब इसको है ना, सेकंड क्वेश्चन है, इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे, टी को एलिमिनेट करना है, ठीक है। टी को जब एलिमिनेट करेंगे तो ये करो बन जाएगी nine y square is equal to x into x minus three का स्क्वायर। और ये हम फर्स्ट एक्सरसाइज के तरीके से करेंगे, करो इसमें सिमेट्रिकल एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, वो जो पिछली एक्सरसाइज है ना उसमें जैसे ट्रेस कर रखी है, और ये करो ट्रेस कर रखी है exercise seven point one के अंदर, तो उसी के तरीके से इसको ट्रेस करेंगे, ठीक है। ये दो क्वेश्चन है और सेवन पॉइंट टू में यही चार साइक्लोइड ट्रेस करने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन भी यही है, सेकंड भी यही है, थर्ड भी यही है, फोर्थ फिफ्थ सभी को ऐसी करो में कन्वर्ट करना है या अदरवाइज ऐसी में करना है, ठीक है। Seven point two exercise try.